चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्ने समार, और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुँचाएगा सारा समार, दस मिनिट में, बिग ब्लिस एप है खुशियो किप सीजन लगभख शुरू होने वाला है, लेकिन कपास को लेकर काफी शांती है, सोयबीन के बीज और बीज प्रसंस करण आदी की प्रक्रिया शुरू हो गई है, लेकिन कपास के बारे में कोई चर्चा अभी नहीं है, इस साल अंतिम चरण में कपास को रिकॉर्ड रेट मिला है, जिसके चलते इस साल कपास के रक्वे में बढ़ोतरी होने की संभावना है, लेकिन कपास पर पिंक बॉल वॉम कीट के बढ़ते प्रकोप से किसान परेशान है, यदि कपास को मौसम से पहले लगाया जाता है, तो ये अन्ने फसलों को भी प्रभावित करेगा, वह पिंक बॉल वॉम या गुलाबी सुन्डी कीट ना केवल फसलों को बलकी खेट की भूमी को भी नुकसान पहुचाते हैं, इसलिए कपास की पूर्व मौसम रौपन को रोकने के लिए कपास के बीच की बिक्री पर प्रतिबन लगाया गया है, किसान एक जून से बीच में कमी आई है, वहीं कपास के फसलों पर कीटों का प्रभाव बढ़ने और कपास का सही भाव नहीं मिलने के चलते, किसानों ने अपने फसल पैटर्न में बदलाब भी कर लिया था, इस साल रिकॉर्ड ग्रेट मिलता दिखा किर्षी विभाग ने कपास का रकबा बढ़ान की संभावना जताई है, इसलिए किर्षी विभाग सतर्क रूप से अपना रहा है और किसानों को सलहा दे रहा है कि कपास का सही मौसम आने पर ही वुआई करें, नहीं तो एक बार फिर से कपास की फसलों पर कीटों का जो प्रभाव है वो पढ़ेगा, वहीं बॉल वर्म की बढ़ती घटनाओं के कारण 2017 में कपास की फसल को भाली नुकसान हुआ था, इसलिए 2018 और 2020 के बीच विबिन उपायों को लागू भी किया गया, वहीं पूर्व मौसम कपास की खेती अन्य फसलों को भी प्रभावित करती है, इसलिए क्रिशिव विभाग ने कपास के बीच बीच को सीजन खतम होने के बाद ही बजार में उपलब्द कराने की बात कही है ताकि प्री सीजन कॉर्टन नहीं लगाया जा सके, वहीं कपास के बीच को बेचने की योजना बीच उपलब्द होने पर किसान तुरन खेती करना शुरू कर देते हैं, इसलिए बीजों की आप खुद्रा विकरताओं को आप पूर्ती करेंगे, जबकि खुद्रा विकरता एक जून के बाद किसानों को ये बेचेंगे, तो बड़ी खबर में अब भी बस इतना ही, लेकिन और बड़ी अपडेट्स के लिए आ बने रहे हैं, मार्के टाइम्स टीवी के साथ मुझे सब्सक्ते लिए